दोस्तों ये रहा Realme GT Master Edition device. Finally Realme GT Master Edition device के लिए July 2024 का ओटी अपडेट रोल आउट स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों ये जो डिवाइस है ना बहुत ज़्यादा पुराना हो चुका है, लगभग इसका थ्री ईयर कंप्लीट होने वाला है। मतलब इसका जो सिक्योरिटी पैच अपडेट का जो पीरियड था लगभग खत्म होने वाला था। मैंने सोचा था शायद इस डिवाइस के लिए और अपडेट ना आए, लेकिन फाइनली अपडेट रिसीव हो चुका है। तो आज हम इस वीडियो में जो अपडेट आया है July 2024 का, इसका फुल डिटेल्स रिव्यू देने वाला हूँ। इसके साथ कौन सा कौन सा New Features आया है, अंतुतु बेंचमार्क स्कोर क्या है, डिक्रीजमेंट हुआ है या फिर कुछ इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, New Features कुछ आया या फिर नहीं, आपको इस अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं, तो आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। अगर आपके पास Realme GT Master Edition device है तो, तो वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। तो यार चलते हैं आज के इंटरेस्टिंग वीडियो के तरफ। गाइस मैंने नहीं सोचा था Realme GT Master Edition device के लिए और कोई भी अपडेट आएगा, लेकिन फाइनली अपडेट आ चुका है। शायद ये जो ओटी अपडेट है ना Realme GT Master Edition device के लिए लास्ट अपडेट हो सकता है। दोस्तों कॉन्फर्म न्यूज़ तो नहीं है, जस्ट मैंने सोचा शायद लास्ट अपडेट हो सकता है। सबसे पहले दोस्तों देख लेते हैं अपडेट के साथ जो वर्जन रोल आउट किया जा रहा है वो कौन सा है, अपडेट का साइज क्या है। आप यहाँ पे देख लीजिए, मेरे पास Realme GT Master Edition device है, आरएमएक्स नंबर भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पे चलते हैं Realme UI version की तरफ। आप नीचे की तरफ देख लीजिए update RMX number RMX three three six zero Realme GT Master Edition का आरएमएक्स नंबर है, वर्जन देख लीजिए thirteen dot one dot zero dot one six one E X zero one official version. दोस्तों ये जो अपडेट का वर्जन है वन सिक्स वन, अभी देख लेते हैं अबाउट दिस अपडेट की तरफ। देखिए दोस्तों अपडेट के साथ आपको चेंज लॉग में तो उतना ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। सिंपली इंटीग्रेट July 2024 का सिक्योरिटी पैच, आपको July का सिक्योरिटी पैच दिया जा रहा है। उसके साथ साथ देखिए यहाँ पे improve system performance and stability जो हर एक अपडेट के साथ लिखा जाता है। दोस्तों अभी एक एक करके देख लेते हैं अपडेट के साथ आपको New Features कौन सा कौन सा मिला है। तो फिलहाल यहाँ पे देख लेते हैं कौन सा सिक्योरिटी पैच मिला है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो आपको फाइव July 2024 का एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच दिया है इस अपडेट के साथ Realme GT Master Edition device में। तो Realme बहुत ही अच्छा काम किया, पुराना डिवाइस है फिर भी सिक्योरिटी पैच नया वाला दिया है। दोस्तों पिछले बार जो अपडेट आया था ना 159 का, उसमें बहुत ही ज्यादा डिवाइस लैग कर रहा था। अपडेट करने के बाद लगभग थ्री टू फाइव डेट बहुत ही स्मूथली चला, लेकिन जैसे जैसे अपडेट होने के बाद डिवाइस को मैं यूज करता गया, डिवाइस लैगिंग इशू बहुत ही ज्यादा आ रहा था। लेकिन ये जो अपडेट आया है ना, इसके साथ जो लैगिंग इशू है ना वो बिल्कुल ही फिक्स हो चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हो डिवाइस बहुत ही स्मूथली यहाँ पे रन हो रहा है, लैगिंग इशू अभी तक मुझे देखने को नहीं मिला है। उसके साथ साथ ऐप ओपनिंग और क्लोजिंग में भी आपको कुछ भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। उसके साथ साथ आप इसका एनिमेशन भी चेकआउट कीजिए। एनिमेशन तो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन जिटरनेस आपको बिल्कुल ही देखने को नहीं मिलेगा एनिमेशन के साथ। एनिमेशन आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा।
उसके साथ साथ दोस्तों बहुत सारे यूजर मुझे कह रहा था Realme GT Master Edition device में ये अपडेट के साथ क्या नोटिफिकेशन पैनल चेंज होगा या फिर नहीं। जो अभी Realme device में नया वाला नोटिफिकेशन पैनल आ चुका है वो क्या Realme GT Master Edition के न्यू अपडेट के साथ आएगा, चेकआउट करके देख लेते हैं। दोस्तों देखिए नोटिफिकेशन पैनल नया वाला नहीं आया है, वो कभी भी नहीं आएगा Realme GT Master Edition device में। ये जो नोटिफिकेशन पैनल नया वाला आया है ना वो ओनली फॉर एंड्रॉइड 14 डिवाइस के लिए आया है। Realme GT Master Edition Android 13 में रन हो रहा है, तो Realme GT Master Edition device में नोटिफिकेशन पैनल नया वाला नहीं मिलेगा। लेकिन ये जो नोटिफिकेशन पैनल है ना बहुत ही अच्छा है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है नोटिफिकेशन पैनल। इसमें आपको सभी कुछ मिल जाएगा, इसका लुक वाइज बहुत ही अच्छा है, उसके साथ साथ इसका जो टंगल है वो भी आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। आपको पुराना वाला नोटिफिकेशन पैनल पसंद है या फिर नया वाला, आप जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, लेकिन मुझे पुराना वाला नोटिफिकेशन पैनल बहुत ज़्यादा पसंद आता है। दोस्तों अपडेट के बाद आपको नोटिफिकेशन पैनल तो चेंज नहीं हुआ है, लेकिन ऐप ड्रॉयर में आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में ब्लर इफेक्ट जरूर देखने को मिल जाएगा। आप फिलहाल यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। बैकग्राउंड का जो ब्लर इफेक्ट है ना ये आपको थोड़ा सा इंक्रीज किया जा रहा है। पिछले बार जो अपडेट आया था वहाँ पे पीछे का जो ब्लर इफेक्ट है उतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन अभी ब्लर इफेक्ट आपको थोड़ा सा बेटर देखने को मिल जाएगा। ऐप ड्रॉयर का जो लुक वाइज है बहुत ही ज़्यादा अभी बेटर देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ अभी भी आपको देखिए यहाँ पे फाइव रो देखने को मिल रहा है। जो वन प्लस का सिस्टम लॉन्चर आया था वो सिस्टम लॉन्चर इंस्टॉल करने के बाद आप ऐप ड्रॉयर में आपको फोर रो देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ कुछ New Features भी आया है और Realme GT Master Edition device में वो सिस्टम लॉन्चर इंस्टॉल भी हो जाता है। तो मैं ऊपर आई बटन में वीडियो का लिंक दे रहा हूँ सिस्टम लॉन्चर का, आप जाके एक बार ट्राई करके देख लेना। बहुत सारे New Features आया है उस सिस्टम लॉन्चर को अपडेट करने के बाद। दोस्तों नेक्स्ट और भी कुछ चेंजेस हुआ है या फिर नहीं देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए अपडेट करने के बाद आपको एक दिक्कत देखने को मिलेगा, वो है ऐड के रिगार्डिंग। अपडेट करने के बाद मैंने जब तक डिवाइस को यूज किया मुझे बहुत ही ज्यादा एड्स मिला है। देखिए मैं यहाँ पे फाइल मैनेजर को ओपन किया, ओपन करने के बाद नीचे में देख लीजिए यहाँ पे ऐड आ रहा है, तो ये बहुत ही ज्यादा दिक्कत दे रहा है। ओनली फॉर फाइल मैनेजर नहीं है, आप अगर फाइल मैनेजर किसी भी फोल्डर को अगर ओपन करते हो यहाँ पे भी आपको ऐड देखने को मिल जाएगा। अभी ये बहुत ही ज्यादा दिक्कत दे रहा है, लेकिन आप ऐड को भी रिमूव कर सकते हो। मैंने इसके रिगार्डिंग एक वीडियो भी अपलोड किया है, आप कैसे Realme, Oppo या फिर वन प्लस डिवाइस में जितने सारे ऐड आ रहा था उसको आप ब्लॉक कर सकते हो, कैसे फुल प्रोसेस क्या है, ऊपर आई बटन में वीडियो का लिंक दे रहा हूं, आप जाके एक बार जरूर चेकआउट कर लेना। दोस्तों फिलहाल चलते हैं कैमरा की तरफ। कैमरा परफॉर्मेंस आपको अपडेट के बाद कैसे देखने को मिलेगा वो भी चेकआउट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों मैं कैमरा एप्लीकेशन को ओपन किया, सबसे पहले अलग अलग मोड में स्विच करके देख लेते हैं लैगिंग इशू या फिर हैंगिंग इशू आ रहा है या फिर नहीं। देखिए फिलहाल यहाँ पे फोटोज मोड में है, मैं यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड में स्विच किया, sixty four M P text scanner more more option के बाद वीडियो में स्विच किया, फोटोज, पोर्ट्रेट, सिक्सटी फोर या फिर टेक्स्ट। देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे अलग अलग मोड में स्विच किया, लेकिन लैगिंग इशू आपको बिल्कुल ही देखने को नहीं मिलेगा। अभी दोस्तों इसका जो शटर स्पीड है वो भी चेकआउट करके देख लेते हैं। देख लीजिए शटर स्पीड आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। शटर स्पीड में आपको उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं है, शटर स्पीड फास्ट है।
अपडेट के बाद मैंने कुछ फोटो भी क्लिक किया है डिवाइस के साथ। ये जो फोटो है मैंने अपडेट के बाद क्लिक किया, अभी कुछ ही टाइम पहले मैंने फोटो को क्लिक किया। आप यहाँ पे देख सकते हो स्काई की तरफ देख लीजिए, जो कलर्स है यहाँ पे वेल मेंटेन है। देखिए स्काई का जो कलर देखिए, ऊपर में आपको ब्लू कलर सही से आ रहा है, व्हाइट कलर भी सही से आ रहा है। उसके साथ साथ नीचे की तरफ आपको जो बैकग्राउंड देख लीजिए, ये भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा, एचडीआर भी आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगा। तो कैमरा का उतना ज़्यादा इशू नहीं है, ये पिक्चर ठीक ठाक आ रहा है, उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं है कैमरा में। लेकिन Realme GT Master Edition में एक दिक्कत है, वो है पोर्ट्रेट मोड में, वो अभी भी सॉल्व नहीं हुआ है। पोर्ट्रेट मोड आपको अभी भी बेकार देखने को मिलेगा, लेकिन कैमरा अपडेट के बाद भी सही है, कैमरा में उतना ज़्यादा इशू आपको अभी भी देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों फिलहाल अभी चेक करके देख लेते हैं अपडेट के बाद फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट में कुछ इशू आ रहा है या फिर नहीं। देखिए दोस्तों मैंने फिंगरप्रिंट के यहाँ पे टेस्ट किया, देखिए फिंगरप्रिंट स्पीड आपको बहुत ही फास्ट देखने को मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट में आपको कुछ भी शिकायत देखने को नहीं मिलेगा। डिवाइस यहाँ पे देख लीजिए तुरंत यहाँ पे ऑन हो रहा है, कुछ भी आपको इशू देखने को नहीं मिलेगा फिंगरप्रिंट के रिगार्डिंग। दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए मेरा डिवाइस का जो फिंगरप्रिंट का जो एनिमेशन है वो आपको शायद पसंद आ रहा है। तो आप भी कुछ ऐसे ही आपका डिवाइस में Realme GT Master Edition में बहुत सारे फिंगरप्रिंट एनिमेशन को ऐड कर सकते हो। मेरा डिवाइस में आप देख सकते हो कितने सारे फिंगरप्रिंट एनिमेशन मेरा डिवाइस में ऐड है। आप यहाँ पे देख लीजिए ये जो फिंगरप्रिंट एनिमेशन है ये भी आपको बिल्कुल ही नया वाला देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ आपको फायर वाला फिंगरप्रिंट एनिमेशन मिल जाएगा। ये जो फिंगरप्रिंट एनिमेशन है ये भी बिल्कुल ही नया फिंगरप्रिंट एनिमेशन आया है, ये भी आपको बिल्कुल ही नया वाला फिंगरप्रिंट एनिमेशन देखने को मिल जाएगा। कुछ आप ऐसे ही टोटल 23 प्लस फिंगरप्रिंट एनिमेशन आपका डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हो। तो इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, ऊपर बैठे में वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, आप जाके देख लेना। दोस्तों फिलहाल अभी चलते हैं बैटरी डिपार्टमेंट की तरफ। तो बैटरी परफॉर्मेंस अपडेट के बाद क्या देखने को मिल जाएगा वो भी आप फिर टेस्ट करके देख लेते हैं। चलते हैं दोस्तों बैटरी, आप यहाँ पे देख सकते हो बैटरी बैकअप। मैं जब तक डिवाइस को यूज किया अपडेट करने के बाद बैटरी बैकअप में आपको उतना ज्यादा दिक्कत नहीं आएगा। नेक्स्ट जो अपडेट आया था 159 वाला, वहां पे बैटरी बैकअप जो था इस अपडेट के बाद भी आपको battery backup same to same देखने को मिलेगा। दोस्तों अभी चलते हैं अंतुतु बेंचमार्क स्कोर। अपडेट के बाद डिवाइस का परफॉर्मेंस कैसे देखने को मिलेगा, अंतुतु बेंचमार्क स्कोर क्या है वो भी चेकआउट करके देख लेते हैं। चलते हैं यहाँ पे अंतुतु बेंचमार्क एप्लीकेशन की तरफ। आपको मैं लाइव यहाँ पे दिखा रहा हूँ, देखिए अंतुतु बेंचमार्क स्कोर ओपन हो चुका है, आप इसका स्कोर देख सकते हो। दोस्तों Realme GT Master Edition device में लेटेस्ट अपडेट के बाद इसका जो अंतुतु बेंचमार्क स्कोर 5,99,000 के आसपास देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो अपडेट आया था ना उसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर था 6,01,000 के आसपास। अभी इसका अंतुतु बेंचमार्क स्कोर 5,99,000 के आसपास। तो आप समझ सकते हो अंतुतु बेंचमार्क स्कोर में आपको डिक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है Realme GT Master Edition device में लेटेस्ट अपडेट के बाद। दोस्तों परफॉर्मेंस थोड़ा सा डाउन हुआ है, इसको आप गेमिंग करने के टाइम नोटिस कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपका डिवाइस में लैगिंग इशू बिल्कुल ही नहीं हो रहा है, पिछले अपडेट के बाद ठीक ठाक डिवाइस अगर रन हो रहा है, कुछ भी अगर प्रॉब्लम नहीं है तो अपडेट आप मत करना। शायद ये Realme GT Master Edition device के लिए लास्ट अपडेट हो सकता है। कॉन्फर्म न्यूज़ तो नहीं है, लेकिन लास्ट अपडेट हो सकता है। अगर आपका डिवाइस में कुछ भी इशू नहीं है तो अपडेट आप मत करना, सीधा सा बात है। दोस्तों अभी कुछ जो सिस्टम एप्लीकेशन है उसका वर्जन भी चेकआउट करके देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे चलते हैं फाइल मैनेजर की ऐप इन्फो की तरफ। दोस्तों यहाँ पे चलते हैं, ऐप इन्फो वर्जन देख लीजिए 14.9.4 लेटेस्ट वाला देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ और भी जितने सारे सिस्टम एप्लीकेशन है, जैसे कि दोस्तों फ़ोन मैनेजर, उसका वर्जन भी आप चेकआउट करके देख लेते हैं। इसका वर्जन देख लीजिए 14.11.6, ये भी आपको लेटेस्ट देखने को मिल जाएगा। एंड्रॉइड 14 का है दोस्तों, लेटेस्ट देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों जो वेदर एप्लीकेशन है इसका वर्जन आप देख सकते हो, इसका वर्जन है 14.15.4, ये भी आपको लेटेस्ट देखने को मिल जाएगा, एंड्रॉइड 14 का है। फिलहाल यहाँ पे चलते हैं गेम्स एप्लीकेशन का वर्जन की तरफ, 5.5.4, ये आपको थोड़ा सा पुराना है, इसका लेटेस्ट वर्जन आ चुका है 5.9.4 लेटेस्ट वर्जन आ चुका है। तो आप मेरा सिस्टम एप्लीकेशन Telegram चैनल को ज्वाइन हो जाओ, वहाँ पे आपको गेम्स एप्लीकेशन का लेटेस्ट वर्जन का लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाके ज्वाइन हो जाओ और उधर से आप इसको लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर सकते हो। तो दोस्तों ये रहा Realme GT Master Edition device का लेटेस्ट July अपडेट के बाद full details review, AnTuTu benchmark score, camera performance कैसा है, बैटरी बैकअप कैसा है, सब कुछ मैंने डिस्कस किया, सब कुछ कवर किया। शायद आपको पसंद आया होगा वीडियो। अगर आपका डिवाइस में ये अपडेट अभी तक रिसीव नहीं हुआ तो आप वेट कीजिए, अभी कुछ ही सिलेक्टेड यूजर के लिए अपडेट रोल आउट किया जा रहा है। टू वीक के अंदर आपका डिवाइस में भी अपडेट ये रिसीव हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को आप जरूर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। इसका गेमिंग टेस्ट और बैटरी बैकअप का टेस्ट और चार्जिंग टेस्ट, कैमरा टेस्ट भी मैंने बहुत ही जल्द लेके आऊंगा। मैंने आपको पहले ही बोला था शायद Realme GT Master Edition का ये लास्ट अपडेट हो सकता है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। बहुत ही जल्द बहुत सारा इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाला है Realme GT Master Edition के रिगार्डिंग, तो जाओ यार फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो आज का वीडियो इतना ही था, मिलते हैं अपने इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक टाटा गुड बाय, जय हिंद।